हाई गाईज वेलकम टू माई विमला देवी योट्योब चैनल आज मैं आपको बताऊंगी कबूतर का घर में अंडे देना सुब होता है या असुब होता है इसके पारे में मैं आज आपको जानकारी दूँगी तेखिए यदि आपके घर में कबूतर ने या कबूतरी ने घोसला बनाया है या फिर अंडे दिये है और वो अपने बच्चों को पाल रहे है तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा संकेत है मैंकि ये असुब संकेत है घर में सुबह सुबह कबूतर का आना या चिरिया का आना पक्सियो का आना अच्चा सुब माना जाता है बहुत अच्छा माना जाता है सुभह, घर के मंडेर पर पक्सियों का चह चहाना या फिर कबूतर का घर में घोसला बनाना अंडे देना बहुत अच्छा माना जाता है आपको ऐसी उपलब्दी मिलने के संकेत है जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं है यदि आपके घर में कबूतरी ने अंडे दिये है बच्चे पाल करके वहां से ले गई है और फिर वहां पर दुबारा कबूतरी बैठ गई है और अंडे दिये फिर से अपने बच्चे पाल गई है ऐसा संकेत बहुत ही अच्छा और सुब संकेत माना जाता है जिसके बारे में आपने कामना भी नहीं किया है ऐसी कार्य पूरण आपके होने वाले है या ये कईए आपकी अधुरी मनो कामना पूरी होने के संकेत है यदि ऐसा संकेत आपके कबूतर और पकसी देते हैं तो इसलिए यदि आपके घर में पकसी घोसला बनाने जा रहे हैं तो आप उनको हटाना चाहते हैं तो ऐसा ना करें उनको घर में पर घोसला बनाने दे और उनके लिए पानी और दानी की वेवस्था करें यह आपके लिए एक सो भाग्य और सुखद भविश्य की और संकेत करता है ऐसी ही जानकारी के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट करें और आपको यह वीडियो अच्छा लगए हो तो इसे सियर करें धन्यवाद